Hello students, welcome to Talking Textbooks presents from Kota to India teaching live. जी हाँ, एक साल दोस्तों हो चुका है आपको Kota से यहाँ पर पढ़ाते हुए, है ना। पूरे India में जो है हमारी क्लासेस यहाँ पर जा रही हैं। ओके, यूट्यूब के थ्रू हम जो है पूरा यहाँ पर सिक्स टू टेंथ का syllabus आप लोगों को प्रोवाइड करवा रहे हैं। सो बहुत अच्छे से ये पिछला साल जो है गुजरा है। ओके, कोई दिक्कत नहीं आई यहाँ पर, कोई भी टेक्निकल इश्यूज या फिर क्लासेस रेगुलर जो है आपको यहाँ पर मिलती रही। ठीक है, I hope आप लोगों ने बहुत एंजॉय किया और आपके रेस्पॉन्स से हमें पता चला। ओके, सो सब्सक्राइबर्स के रेस्पॉन्स से हमें जो है यहाँ पर आइडिया हुआ कि जो है आप लोग बहुत एंजॉय कर रहे हैं, बहुत फ़ायदा उठा रहे हैं इन क्लासेस का। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, कुछ नया करना है। ठीक है, सिक्स टू टेंथ के मेनली ओलंपियाड्स जो है हम यहाँ पर लेते हैं, सिक्स टू एट के सारे ओलंपियाड्स और सिक्स टू टेंथ में जो है हम यहाँ पर आपका स्कूल एग्जामिनेशन भी इसी के अंदर कवर अप करवाते हैं। ठीक है, हमारे बारे में ये सारी चीज़ें बेसिक इन्फॉर्मेशन आप जानते हैं। जो नए आए हैं उनके लिए बता दूं कि सिक्स टू एट्थ के सारे ओलंपियाड्स ओके हम यहाँ पर आपके लिए कवर करवाते हैं। ठीक है, PRMO ओके, और यहाँ पर सिक्स टू टेंथ के सारे स्कूल एग्जामिनेशन है ना, मेनली syllabus, बच्चों को ये दिक्कत रहती है कि हमारा जो है स्कूल syllabus, स्कूल एग्जाम्स भी हैं, कुछ बच्चों के अभी एग्जाम्स चल रहे हैं। ठीक है, तो उनके लिए और मेनली class 10th के लिए आज ये video होने वाला है। ठीक है, class 10th में हम क्या कुछ नया कर रहे हैं, क्योंकि बोर्ड एग्जाम्स हैं और प्रेशर रहता है पेरेंट्स का, फ्रेंड्स का, ठीक है, सब्जेक्ट्स का, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें आपको कैसे हैंडल करनी है, टाइम बहुत क्लोज है। ठीक है, सिक्स मई से एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। ठीक है, तो क्या क्या यहाँ पर प्लानिंग आपको चाहिए, क्या क्या माइंडसेट आपका होना चाहिए, मैनेजमेंट आपको कैसे करना है, ठीक है, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। आगे आपके लिए प्लान आ रहा है तो वो सारी चीज़ें हम आपके साथ यहाँ पर शेयर कर रहे हैं। ओके, सो बच्चों class 10th यहाँ पर मेनली उसके बारे में बात करी जा रही है। और यहाँ पर पहले मैं बता दूं कि ये स्टार्टिंग पार्ट जो है सबके लिए है। देखिए, एक साल निकल चुका है, ठीक है, अब यहाँ पर दूसरा साल आया है तो TTB जो है वो भी अपना जो है सेकेंड एनिवर्सरी यहाँ पर मना रहा है कि TTB 2.0 आपके लिए लेके आया है। यहाँ पर कुछ मज़ेदार फीचर्स, कुछ नए फीचर्स, कुछ एक्स्ट्रा हटके जो आपको और कहीं देखने को नहीं मिलेंगे, वो क्या है, ये सारी चीज़ें आपको पहले भी videos के अंदर एक्सप्लेन की गई है। ओके, एक बार फिर से थोड़ा सा एक क्विक रिव्यू मैं आपको दे दूं यहाँ पर क्या होने वाला है TTB 2.0 के अंदर। लाइव क्लासेस तो आपके लिए होंगी ही, उसके साथ साथ यहाँ पर होमवर्क ट्रैकर मैकेनिज्म इस बार हमने लगा दिया है। ठीक है, तो आप यहाँ पर बच नहीं पाएंगे अपना होमवर्क से। ठीक है, क्योंकि स्कूल में क्या होता है, यहाँ पर टीचर चेक करता है, ऑनलाइन में आपने घर बैठे Class लिया, होमवर्क किया तो किया, नहीं किया तो नहीं किया, है ना। तो वो चीज़ अब यहाँ पर नहीं होगी। प्रॉपर होमवर्क ट्रैकर जो है हमने लगा दिया है आपके साथ, आपके पीछे, ठीक है, जो आपका होमवर्क यहाँ पर रेगुलर चेक करता रहेगा, हमें बताता रहेगा कि आप होमवर्क कर रहे हैं या फिर नहीं। Okay, weekly live doubt classes आपके लिए यहाँ पर लगाइए। डाउट्स बच्चों को ऑब्वियसली आते ही हैं, ठीक है। तो आ, ये आ, दिक्कत आई थी कि जो है बच्चे डाउट अपना प्रॉपरली क्लियर नहीं कर पाते कभी कभार जो है, या फिर कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन में दिक्कत आ जाती है, उस वजह से डाउट बच्चे पूछ नहीं पाते, ठीक है। तो अब स्पेशली आपके लिए यहाँ पर डाउट क्लासेस होने वाली है, जी चाहे ओके भर भर के आप कितने भी वहाँ पर डाउट पूछ सकते हैं अपने। और उसी के साथ साथ ओलंपियाड ओरिएंटेड स्टडी यहाँ पर होने वाली है, ठीक है, जिसके अंदर मेनली ओलंपियाड्स पे फोकस किया जाएगा, किस तरीके से आपको प्रिपेयर किया जाए, ओके। और उसके बाद यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे हम फोकस रखेंगे और इसी के साथ साथ यहाँ पर इंटरैक्टिव ऐप जो है आपको मिलेगी, ठीक है, जो आपकी यहाँ पर रेगुलर प्रोग्रेस को चेक करेगी, चेक में रखेगी, ओके। यानी कि ऐप के थ्रू आप यहाँ पर टेस्ट दिया करेंगे, ओके, और टेस्ट में जो भी परफॉर्मेंस होगी वो उसके अंदर रिकॉर्डेड रहेगी। आपके पेरेंट्स, ओके, या फिर जो भी पेरेंट्स ये देख रहे हैं तो वो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, सिंपली अपना जो है पूरा बच्चे का ट्रैकर चेक कर सकते हैं। कुछ भी बच्चा यहाँ पर छुपा नहीं पाएगा आपसे, है ना। प्रॉपर उसके अंदर मार्क्स होंगे, किस किस Subject में वो यहाँ पर लैग कर रहा है, वो सारी चीज़ें आपको होमवर्क ट्रैकर के अंदर मिलेगी, ठीक है। तो एक और इसके बाद ग्रेट न्यूज़ जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं वो ये है कि TTB 2.0 यहाँ पर एक और नई चीज़ लेके आ रहा है, वो है ऑफलाइन सेंटर। जी हाँ बिल्कुल। सो, Kota के स्टूडेंट्स के लिए मेनली यहाँ पर बहुत ही गुड न्यूज़ है, ओके। अब TTB का यहाँ पर ऑफलाइन सेंटर भी बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट मंथ में आपको इसकी प्रॉपर न्यूज़ मिलेगी और आई होप जो है क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएगी, ओके। तो TTB ऑफलाइन सेंटर 2.0 के अंदर आ रहा है, ओके। और इसके साथ साथ यहाँ पर आप जो है हमसे रेगुलरली इंटरेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। डाउट पूछना और भी ज़्यादा आसान होगा। वैसे तो लाइव डाउट क्लासेस आपके लिए लगाई जाएगी, ओके। जो भी यहाँ Kota से बाहर के स्टूडेंट, ओके, तो आ, जो आ नहीं पाते, ठीक है, तो लीविंग नो चाइल्ड बिहाइंड, इसी चीज़ को हम लेकर के जो है आपके लिए आए हैं यहाँ पर, ओके। और क्लासेस जो है रेगुलरली आपके लिए यहाँ पर ले रहे हैं, okay. Now the second great news is कि ये सिर्फ और सिर्फ Class 10 के स्टूडेंट्स के लिए है और इसमें क्या है देख करके आप समझ ही गए होंगे कि crash course TTB 2.0 okay start हो ही चुका है, यानी कि हमने जो है यहाँ पर एनरोलमेंट स्टार्ट कर दिए हैं, ठीक है, एडमिशन्स स्टार्ट हो चुके हैं ऑलरेडी। और उसके बाद हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, Crash Course अब स्टार्ट करने वाले हैं कब? 15 मार्च से। Okay, so for this is for only class 10th student, उनकी बोर्ड की प्रिपरेशन अच्छी हो जाए इस वजह से। और इसमें Subject जो रहेंगे वो रहेंगे मैथ और साइंस, ठीक है। मैथ आपको पता ही है, साइंस के अंदर तीन Subject आएंगे, है ना। साइंस को हमने तीन सब्जेक्ट्स में बांट रखा है, ओके, Physics Chemistry मैथ्स और Physics Chemistry bio. Okay, so कोई बात नहीं, हो जाता है। Okay, so Physics Chemistry bio यहां पर होने वाली है किसके अंदर? साइंस के अंदर। ओके, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, आपको मेंटी के थ्रू जो है आपको यहाँ पर आ, आपके क्वेश्चंस जो है आपको शेयर करेंगे, ओके, आपके साथ। और इसके अंदर मेनली जो है डिस्कस करेंगे किस तरीके से एग्जाम को आपको क्या करना है, अटेम्प्ट करना है, क्योंकि नया यहाँ पर सैंपल क्वेश्चन पेपर आया और उसके अंदर हमने देखा कि 1 से 20 यानी कि शुरू के 20 क्वेश्चन भर भर के उन्होंने क्या किए हैं, 1 मार्क के हैं, ओके, और उसके अंदर असर्शन है, रीजनिंग है, ठीक है, पैराग्राफ टाइप क्वेश्चंस है, एमसीक्यूज है, वन वर्ड है, शॉर्ट है, ठीक है, तो वेरी शॉर्ट है, है ना, इस टाइप के क्वेश्चंस, रीजनिंग, प्रैक्टिकल से रिलेटेड, ओके, सो ये सारे क्वेश्चंस 1 से 20 तक आपको क्या रखेंगे, उलझा के रखेंगे, ओके, Physics Chemistry बायो के अंदर, ठीक है, ये क्वेश्चंस आपको यहाँ पर पूरा ट्राई करेंगे उलझाने की, ठीक है। बट हमने क्या है सैंपल पेपर देखा और सोचा कि जो है बच्चों को यहाँ पर क्या कराना है, पहले से ही प्रिपेयर रखना है, तैयार रखना है, ताकि वो एग्जामिनेशन के अंदर जो है बिल्कुल भी लैग ना करें, बहुत अच्छे मार्क्स लेके आए, ओके। और 15 मार्च से डेट नोट कर लीजिए, ओके, सेव द डेट जैसा बोलते हैं, ओके, 15 मार्च से ये Session यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है। मैथ और साइंस मेनली होने वाली है class 10th बोर्ड की प्रिपरेशन के लिए। अब 10th बोर्ड में कुछ बच्चे कह रहे हैं कि syllabus जो है डिलीट हुआ है, रिवाइज हुआ है, भी हाँ बिल्कुल, ओके, सो syllabus कुछ यहाँ पर डिलीटेड पोर्शन है, ठीक है, कुछ यहाँ पर रिवाइज्ड है, तो ये मेनली है डिलीटेड पोर्शन, ओके, इसको एक बार डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं किस में से जो है आपका यहाँ पर पोर्शन डिलीट हुआ है। Mainly metals and non metals और carbon and its compound. Carbon and its compound तो आप समझिए कि जो है पूरा पूरा यहाँ पर डिलीट हो चुका है, ओके, बिल्कुल कुछ भी उसके अंदर जो है यहाँ पर नहीं बचा है, आई गेस, ओके। सो क्या डिलीट हुआ है मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में से, देखिए basic metallurgical process, corrosion, okay, और उसके प्रिवेंशंस, ठीक है, ये सारी चीजें डिलीट हो चुकी है किसमें से, मेटल्स और नॉन मेटल। तो मेटल नॉन मेटल को अगर मैं बोलूं तो ये बेसिकली हाफ पार्ट, ओके, जो सेकंड हाफ पार्ट था वो पूरा यहाँ पर हटा दिया जा चुका है।
ओके, ये टफ पार्ट भी था, ठीक है, टाइम टेकिंग भी था और साथ ही साथ ये इंपॉर्टेंट भी था, ठीक है। अगर आप क्लास इलेवन ट्वेल्थ में अगर आप लेने जाते हैं मैथ साइंस, ओके, तो वहाँ पर आपको ये पार्ट जो है रिपीट होगा। यहाँ पर हो सकता था आपको जो है यहाँ पर आइडिया लग चुका होगा, वैसे बहुत से बच्चों ने पढ़ ही लिया होगा, ठीक है। तो एक बेसिक आइडिया आप रखिए इसका, ओके, कोई बुराई नहीं है पढ़ने में, बट एग्जाम पर्पस से एग्जाम टाइम पे हमारे पास क्या होता है, कम टाइम बचा होता है, तो हमें चीज़ें जो है जल्दी जल्दी रिवाइज करनी होती है, याद करनी होती है। तो उसमें ये चीज़ जो है आपको फ़ायदा देने वाली है कि ये चीज़ अब यहाँ पर डिलीट हो चुकी है, एग्जाम में इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। ओके, बेसिक मेटलर्जी पार्ट से और कोरोजन से, उसके प्रिवेंशन से, है ना, कोई भी क्वेश्चंस यहाँ पर नहीं आने वाला है, ठीक है। कार्बन एंड इट्स कंपाउंड लगभग पूरा ही फिनिश हो चुका है, बहुत थोड़ा सा, बहुत माइन्यूट पार्ट इसका रखा है। ओके, क्या रखा है वो अभी नेक्स्ट स्लाइड में अपन डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देखिए नॉमेनक्लेचर पूरा हट चुका है, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप सारे हट चुके हैं, हाइड्रोकार्बन्स यहाँ पर हट चुके हैं, केमिकल प्रॉपर्टीज हट चुके हैं, साथ ही साथ सोप्स एंड डिटर्जेंट ये भी पूरा यहाँ पर कट हो चुका है, ठीक है। तो बचा ही क्या इसके अंदर, बिल्कुल जी हाँ, बिल्कुल पूरा पोर्शन यहाँ पर कार्बन एंड कंपाउंड का जो है कट कर दिया गया है, ठीक है। रिवाइज्ड के अंदर क्या पूछा गया है, रिवाइज के अंदर आपसे बोला गया है कि आपको सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है क्या, देखिए केमिकल रिएक्शंस में से भी कुछ पार्ट यहाँ पर कट हुआ है, लेकिन वो डिलीटेड पोर्शन में नहीं दिया। रिवाइज syllabus की जब हमें यहाँ पर आ, ये इंफॉर्मेशन दी गई तो हमने यहाँ पर देखा कि इसके अंदर सारी चीजें हैं, केमिकल इक्वेशन है, okay, balancing of chemical equation है, टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस हैं, ठीक है, तो combination, decomposition, displacement, oxidation, reduction सब कुछ आ रहा है, लेकिन इसके अंदर है क्या, कोरोजन और रेंसिडिटी, है ना, ऑक्सीडेशन यहाँ पर आ रहा है, ओके, तो उस पार्ट में जो है यहाँ पर कंफ्यूजन है, क्योंकि कोरोजन जब यहाँ से हटाया है तो हो सकता है जो है यहाँ से भी हटाया गया हो, है ना। कोरोजन रेंसिडिटी वैसे तो ऑक्सीडेशन का ही पार्ट है, सो हो सकता है उसमें से क्वेश्चन आए या ना आए, ठीक है, क्योंकि अभी इसमें कंफ्यूजन है कि केमिकल रिएक्शन में ऑक्सीडेशन जो है उसी के अंदर आता है, तो हो सकता है आ जाए कोरोजन, ओके, और इसके अंदर से यहाँ पर मेटल एंड नॉन मेटल में से कोरोजन हटा दिया गया है, ठीक है। नाउ एसिड बेस यहाँ पर कंप्लीट है, पूरा है, ठीक है, कोई भी उसकी definition, pH scale, okay, neutralisation हो गया, इंडिकेटर्स हो गए, ठीक है, तो ये सारी चीजें सब कुछ इसके अंदर आ रहा है। Some important salts, okay, baking soda and caustic soda, washing powder, okay, bleaching powder, plaster of Paris, ठीक है, तो सारी चीजें इसके अंदर यहाँ पर आ रही है, ठीक है।
बहुत सारा पोर्शन कट हो चुका है मेटल नॉन मेटल में से। और यहाँ पर इसके अंदर मेनली क्या है, properties of metal and non metal, reactivity series, chemical properties of metal and non metal, okay, formation of ionic compounds. तो ये सारी चीजें आप class 8 में भी पढ़ के आ चुके हैं, है ना। class 8 में भी मेटल एंड नॉन मेटल आता है, ओके, और उसमें ये सारी चीजें आती है। Class 10th में ये सारी चीजें रिपीट हुई है वापस से, प्लस एडिशनल यहाँ पर मेटलर्जी जो ऐड होता है class 10th के अंदर वो अब कट कर दिया गया। अब देखिए कार्बन एंड कंपाउंड्स में से बचा क्या, simple covalent bonding in carbon, है ना। कैसे होती है, simply by sharing of electrons. Versatile nature of carbon, catenation, okay, यहां पर आ जाएगा, टेट्रावैलेंसी आ जाएगा, सिंपल, ओके, दो definition. Homologous series, homologous series में मीथेन, ईथेन, ब्यूटेन, ये सब क्या होता है, एक सीरीज आपको यहाँ पर सिंपली याद रखनी है, किसकी, एल्केन, अल्कीन, अल्काइन, बस और कुछ नहीं है, ठीक है। तो इसमें से मेजर पोर्शन इन दोनों में से कट हुआ है, ठीक है, तो वो डिलीटेड पोर्शन में दे रखा है। लास्ट बचता है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट, इसके अंदर जो है सब कुछ आ रहा है। क्यों जरूरत है यहाँ पर क्लासिफाई करने की एलिमेंट्स को, यहाँ पर किन किन साइंटिस्ट ने जो है आ, अपना रोल प्ले किया किसके अंदर, क्लासिफिकेशन के अंदर। डोबर्नियर ट्रेड्स आएंगे, Mendeleev octave law, octave rule, okay, और sorry Newland law of octave and Mendeleev periodic table यहाँ पर आएगी, ओके, और उसके साथ साथ मॉडर्न पीरियोडिक टेबल सब कुछ यहाँ पर आ रहा है किसके अंदर, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन के अंदर। जो भी यहाँ पर प्रॉपर्टीज थी, ठीक है, प्रॉपर्टीज थी किसकी, यहाँ पर पीरियोडिसिटी की प्रॉपर्टीज, एटॉमिक रेडियस हो गया, वैलेंसी हो गई, ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हो गई, नॉन मेटेलिक मेटेलिक कैरेक्टर हो गया, तो ये सारी चीज़ें, ओके, यहाँ पर वेरिएशन ट्रेंड्स जिन्हें हम बोलते हैं पीरियोडिक टेबल्स में, वो सारे पूछे जाएंगे, ठीक है। तो रिवाइज और डिलीटेड पोर्शन आपको बता दिया गया है। इसका पीडीएफ का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ओके। तो ये सारी पीपीटी जो है आपको पीडीएफ के फॉर्म में, और ये चीज़ आप वापस से देख भी सकते हैं, ठीक है। तो या तो वीडियो में आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक जो है मिल जाएगा, जाकर के आप इस पीडीएफ को देखिए, है ना। जहां से हमने ये उठाया है बिल्कुल जेन्युइन जो है साइट, है ना, एनसीईआरटी की साइट से हमने जो है ये सारी चीज़ें यहाँ पर उठा करके आपको दिखाई है, ओके। सो class 10th में किस तरीके से हम मेंटी लेने वाले हैं, ओके, ये सारा यहाँ पर आपको टाइम टेबल गिवन है, ठीक है। कब कब आपकी क्लासेस होने वाली है, हर एक चैप्टर के लिए डिटेल में यहाँ पर मेंटी रखे जाएंगे, उसके अंदर पूरा चैप्टर कवर होगा, क्या क्या कॉन्सेप्ट जो है आपको याद रखने की जरूरत है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर मेंटी के अंदर डिस्कस करेंगे। सो Crash Course प्लानर है ये, सेवनटीन्थ मार्च वेनसडे को अपनी Chemistry की जो है फर्स्ट Class होने वाली है। उसके बाद 24 मार्च को, उसके बाद फर्स्ट अप्रैल को, यानी कि हमेशा तो वेडनेसडे को ही होती है, यहाँ पर फर्स्ट अप्रैल को थर्सडे है तो फर्स्ट अप्रैल को यहाँ पर Class होने वाली है आपकी Chemistry की, जिसके अंदर अपन मेटल्स एंड नॉन मेटल्स के मेंटी क्वेश्चंस क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। फिर सेवन अप्रैल एंड फोर्टीन अप्रैल बाद में जो दो यहाँ पर वेडनेसडे आएंगे, ओके, पूरा यहाँ पर ऑलमोस्ट डेढ़ महीना ये Crash Course चलेगा और इसके अंदर जो बाद के दो वेडनेसडे आएंगे वो आपके सेल्फ स्टडी के लिए होंगे क्योंकि एग्जाम नज़दीक है। syllabus हमारा हो चुका है, पांच ही यहाँ पर चैप्टर हैं, ठीक है, और मेनली पढ़ने आपको तीन है, ठीक है, कुछ दो चैप्टर जो है बहुत कट चुके हैं, इजी हैं, आसानी से आप उन्हें कर लेंगे। ओके, सो फिर भी हम सारी चीज़ें उसके अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। मेंटी आपको प्लानर मिल चुका है, इसे भी फटाफट से नोट करें, याद रखें सेव द डेट 15 मार्च से स्टार्ट हो रहा है। प्रॉपर टाइम टेबल आपको यहाँ पर रेगुलरली सेंड किया जाएगा। ओके, और यहाँ पर भी आपको दिखा दिया जा चुका है, ठीक है, कि किस तरीके से आपको यहाँ पर क्लासेस आने वाली हैं फॉर Chemistry मेनली, ठीक है। नाउ लास्ट इज यहाँ पर class 10th की जो date sheet है, ओके, वो यहाँ पर ये नई वाली date sheet अब आई है, रिवाइज हुई है, ठीक है, इसका अनाउंसमेंट भी हमने कर दिया था जैसे ही ये आई थी। ओके, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, सिक्स्थ मई से एग्जाम्स स्टार्ट हो रहे हैं। अब यहाँ पर साइंस का पेपर जो है ट्वेंटी फर्स्ट मई को होगा। ओके, साइंस का पेपर यहाँ पर डेट चेंज होने के बाद ट्वेंटी फर्स्ट मई को होने वाला है और यहाँ पर आपको आई होप जो है पता नहीं छुट्टियां मिलेगी या नहीं, ठीक है, अगर आपका Subject यहाँ पर आ, हिंदी है या फिर होम साइंस नहीं है तो आपको अच्छा खासा यहाँ पर गैप मिल जाएगा और आप एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर पाएंगे। ओके, ऑलमोस्ट फिफ्टीन डेज आपको मिलेंगे। इंग्लिश के बाद जनरली होता है साइंस, सोशल साइंस और फिर किसी को Mathematics होता है, कंप्यूटर साइंस होते हैं या फिर फिजिकल एजुकेशन लेते हैं कोई। ओके, सो डिपेंड करता है आपके स्कूल में आपके Subject से रिलेटेड, बट अगर आपका इंग्लिश के बाद सीधा साइंस है तो सफिशिएंट टाइम बहुत बहुत सारा पंद्रह दिन आपको मिलेंगे। ओके, पाँच दिन आप Chemistry को दीजिए, पाँच दिन Physics, पाँच दिन बायो। ओके, तो यहाँ पर तीनों जो है आप बड़ी आसानी से कवर अप कर पाएंगे, सफिशिएंट टाइम आपको मिल रहा है। ओके, सो कोई भी डाउट हो तो आप उस टाइम भी जो है पूछ सकते हैं, आपकी हेल्प के लिए हम हमेशा जो है ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबल रहेंगे एग्जाम टाइम के टाइम। ओके, और so this is the date sheet, फटाफट से नोट कर लीजिए। सिक्स मई से स्टार्ट हो रहे हैं, सेवन जून तक ऑलमोस्ट चलेंगे। Okay, depending upon your subjects. चल नेक्स्ट यहाँ पर बस इतना ही था आपके लिए, यहाँ पर ये न्यूज़ देनी थी कि 15 मार्च से Crash Course स्टार्ट हो रहा है, TTB का ऑफलाइन सेंटर आ रहा है, ठीक है, TTB 2.0 यहाँ पर लॉन्च हो चुका है। ओके, और एडमिशन्स स्टार्ट हो चुके हैं, सो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, अगर वो भी आपकी तरह यहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम। ओके, और बहुत मज़ा आएगा TTB 2.0 के अंदर बहुत सारी नई नई चीज़ें आ रही है, तो वो सारी चीज़ों का फ़ायदा आप उठा सकते हैं, है ना, हमारी ऐप के थ्रू, हमारी वेबसाइट और हमारे से जुड़ के, ठीक है। टेलीग्राम पर आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं बड़ी आसानी से, ठीक है। सिंपली अपनी रेलेवेंट Class के ग्रुप लिंक को जाकर के फटाफट से ज्वाइन कर सकते हैं। Okay, so thank you for watching. Okay, and if you have any doubt, any question, query, then you can comment us comment us in the comment section below, and please subscribe to our channel. See you guys in the next video. Till then, take care, bye, thank you.